तो कुछ लोग वैख्सीन को जिम्मेदार ठहरा रहें तो कुछ लोग बैक्सीन को जिम्मेदार ठहरा तो आज के इस वीडियो में हम सभी इन सवालों के बारे में जानेंगे नमस्कार मैं कुल्दीप साहू और आप देख रहे हैं दाख बलता नूश सबसे पहले यह जान लेते हैं कि आखिर हार्ट अटक होता क्या है जब सरीर में फ्रैट और कोलेस्टाल की मात्रा ज्यादा हो जाती है तो वह ब्लट को हाट की ओल ले जाने वाली सीरा में जम जाता है जिससे ब्लट आगे हाट में नहीं जा पाता है और ब्लट का सर्कुलेशन रूख जाता है जिससे हाट अटक आता है और जब हाट ठीक से ब्लट पप ना कर पाए तो इस कंडिशन को हाट फेल का जा ओवर्वर्काउट से बॉड़ी को ज्यादा इस्ट्रेस करना पड़ता है इस दोरान जिनकी बॉड़ी में 20-30% का ब्रॉकेज होता है वह भी हार्ट अटेक का सिकार हो जाते हैं बिना मेडिकल सलाह के प्रोटीन सप्लिमेंट्स लेने से भी हार्ट कम जो होता है तो वहीं इंपक्ट होता है यंग स्टार्स में जनेटिक कार्णों से भी हार्ट अटेक आ सकता है भुपाल के गांधी मेडिकल कॉलेज के कार्डियोलोजी प्रिभाग के एचोडी डंक्टर राजियेक उत्ता बताते हैं कि बीते सालों में यंग स्टार्स में इमोशनाल अपसेट ब रहे हैं लेकिन हार्ट अत्यक में यह इतना कंट्रिबूट कर रहा है यह तो रिशर्च करने की बात है डांक्टर अतुल प्रभू का मानना है कि कोविड वैक्सिन भी कोविड पाटिकल से ही बनी होती है और हर वैक्सिन का साइड एफक्ट होता ही है लेकि इस पर कुल ही न अपना है और जो पहले से हट रोक से ग्रशित हो चुके हैं उन्हें अपने हट की जांच समय समय पर करवानी चाहिए ऐसी ही रोचक खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें सेर करें बने रहें दाखवर्दान ने उसके साथ धन्यवाद